हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सिख धर्म के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी पर संस्कृत भाषा में टेन पॉइंट्स ये निबंध देखने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Essay on Guru Gobind Singh in Sanskrit language. Guru Gobind Singh शौर्य, धैर्य, त्याग विशिष्टम आसीत्। जो गुरु गोविंद सिंह यानी जो गुरु गोविंद सिंह जी थे, उनका जो शौर्य था, धैर्य था वो और त्याग था, ये बहुत ही विशिष्ट था। ऐसा सिखा नाम धर्मगुरु आसीत। वे सिखा नाम, यहाँ आधा का है, वे सिखा नाम यानी सिखों के धर्मगुरु आसीत, वे सिखों के धर्मगुरु थे। गुरु गोबिंद सिंह दसम गुरु आसीत। जो गुरु गोबिंद सिंह थे वो दसवें गुरु थे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। स अंतिम गुरु आसीत, वे लास्ट, अंतिम यानी लास्ट गुरु थे। सह सित सिख धर्म से प्रवर्तक कथ्यते। उन्हें सिख धर्म का, यहाँ सिख धर्म आएगा, सिख धर्म का प्रवर्तक कहा जाता है। धर्मस्य प्रवर्तक आस। तस्य जननम पटना नगरे आसीत्। जो आज बिहार का पटना देख रहे हो ना, बिहार के जो पाटलिपुत्र जिसका पुराना नाम था, तो उनका जो जन्म स्थान था वो वही पटना में हुआ था। तस्य माता गुजरी आसीत, उनकी जो माता थी वो थी गुजरी। तस्य सिंतु, ऐसा कोई शब्द नहीं है। तस्य पिता गुरु तेज बहादुर आसीत। उनके जो पिता थे वो कौन थे? गुरु तेज बहादुर। इतना बस लिखना है। तस्य महात्यागी समाज सेवक आसीत। सह यानी वह या वे एक महा एक महात्यागी समाज सेवी थे। 1966 तमे वर्षे कार्तिक शुक्ल समाजस्य तस्य जननम अभवत्। उनका जो जन्म है वो 1966 में शुक्ल कार्तिक शुक्ल में हुआ था। ठीक है ना। एक महीने में तीस दिन होते हैं, जिसमें से पंद्रह शुक्ल होते हैं और पंद्रह कृष्ण। जो पंद्रह जिस दिन पूर्णिमा होती है वो उस टाइम शुक्ल चलता है, उसके बाद पंद्रह दिन कृष्ण चलता है, इस दिन दिन रात होता है। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतह। तो ये थे वाहे गुरु गोबिंद सिंह, जो सिख धर्म के प्रवर्तक हैं, दसवें गुरु हैं, अंतिम गुरु हैं। शौर्य, धैर्य, त्याग उनका एक विशिष्ट है। तो यही हम उन पर पॉइंट्स देखे। सो I hope आपको समझ आएगा। So at last, thanks for watching the video. Please share the video as much as possible with your friends and classmates.